आज हम बना रहे हैं अंडा मटर की टेस्टी एंड इजी रेसिपी, जो बहुत ही कम टाइम में बन जाती है और आसान तरीक़ों से घर में सभी को पसंद आने वाली है ये रेसिपी। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैंने लिए एक कटोरी मटर, जिसे मैंने धो लिया है छिलके निकाल के, और चार अंडे उबाल के छिलके निकाल लिए हैं। गैस पे कढ़ाई चढ़ाऊँगी। कढ़ाई मेरी गर्म हो जाए उसमें तेल डालूँगी। तेल मुझे हाई फ्लेम पे गर, गर्म करना है, उसके बाद फ्लेम को लो कर देना है। तेल मेरे हो गए हैं। मैं अंडे फ्राई करती हूँ एक एक डाल के। लो फ्लेम पे मुझे अंडे को फ्राई करना है, लाइट ब्राउन। अंडे मेरे फ्राई हो गए हैं, इसे मैं निकाल लूँगी। जो कढ़ाई मेरा तेल बचा था उस तेल में डालूँगी एक प्याज बड़ी साइज़ की कटी हुई, लहसुन डाला मैंने तीस से बत्तीस कलियाँ, अदरक, दो सूखी मिर्च, दो हरी मिर्च डाल के मैं लो फ्लेम पे इनको भून लूँगी लाइट ब्राउन। एक टमाटर डालना है मुझे कटा हुआ, उसको भी मैं भून लूँगी प्याज के साथ, इन मसालों के साथ लो फ्लेम पे। मसाले मेरे थोड़े पक गए हैं, प्याज और लहसुन, अदरक, टमाटर, इनको मैं निकाल लूँगी। थोड़ा ठंडा होने के बाद मैं इसको पानी डाल के ग्राइंड कर लूँगी, पीस लूँगी। मसाले मेरे पीस गए हैं। जो मेरा तेल बचा था उसमें थोड़ा तेल और डालूँगी, आधा चम्मच ज़ीरा, दो तेज़पत्ता डाल के लो फ्लेम पे। अब जो मैंने मसाला पीसा था उनको मैं डाल दूँगी। मसाला मेरा भुन रहा है लो फ्लेम पे। मसाला जो मेरा रह गया था उसको मैं धो के डाल दूँगी, ग्राइंड में जो रह गया था। लो फ्लेम पे इनको भूनना है। दो चम्मच धनिया मैंने डाला है, दो टू स्पून, वन स्पून काली मिर्च, वन स्पून garam masala, वन स्पून हल्दी पाउडर डाल के इन मसालों को मैं भून लूँगी लो फ्लेम पे। उसके बाद मैं डालूँगी kasuri methi, एक से दो चम्मच, टू स्पून। आप भी डाल सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, इससे टेस्ट अच्छा आता है। नमक डालना है स्वाद अनुसार। अब मैं मटर डालूँगी। मटर और मसाले को मैं एक साथ भूनूंगी लो फ्लेम पे, जिससे मेरे मसाले भी भुन जाए और मटर भी गल जाए। ढक्कन ढक के लो फ्लेम पे मैं भूनूंगी। पाँच मिनट मैंने भून लिए हैं। मटर भी मेरे थोड़े गल गए हैं और मसाले भी भुन गए हैं।
थोड़े मेरे मटर गल गए, थोड़े कच्चे हैं। अब मैं इसको और गलाऊंगी पानी डाल के। जो मैंने अंडे बॉईल करे थे अब मैं इनको ऐड करूंगी, डालूंगी ग्रेवी में। लो फ्लेम पे ढक्कन ढक के मैं पाँच से दस मिनट मैं इनको पकाऊंगी, जिससे मेरे मटर पक जाए और अंडे भी अच्छे से वो हो जाए, पक जाए। मेरी रेसिपी बन गई है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।